Hello friends, welcome back to your own channel Chak De with knowledge. Chak De with knowledge में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। एक चैनल जो करता है बैंक की बात और बैंकर्स की बात। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ट्वेल्थ bipartite settlement के सभी point. Bank employees federation of India ने charter of demand I B A को दे दिया है और अब हम देखते हैं कि क्या क्या डिमांड है B E F I की चार्टर ऑफ डिमांड में। अभी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं आई बी ए को ये एड्रेस्ड है charter of demand twelfth bipartite settlement का। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को इलेवेंथ bipartite settlement ऑलरेडी जो उसका टेनर था वो ख़त्म हो गया है और एक नवंबर दो हज़ार बाईस से ट्वेल्थ bipartite settlement चालू हो चुका है। और यूनियन ने रिक्वेस्ट की है कि आई बी ए अब इस ट्वेल्थ bipartite settlement का जो चार्टर ऑफ डिमांड है उस पर काम करे और जल्द से जल्द ट्वेल्थ bipartite settlement को लागू करे। सबसे पहले हम देखेंगे बेसिक पे के बारे में क्या कहना है। सबसे पहली डिमांड जो यूनियन ने रखी है वो है स्पेशल अलाउंस का मर्जर, यानी कि एक नवंबर दो हज़ार बाईस से नई बेसिक जो बने उसमें स्पेशल अलाउंस को मर्ज कर दिया जाए और जो बेसिक पे के ऊपर डी ए है उसको भी मर्ज कर दिया जाए। उसके बाद जो अगली डिमांड है वो कहती है कि जो रिवाइज पे स्केल हैं वो क्लरिकल स्टाफ के लिए बीस परसेंट का जो रिवाइज पे स्केल हो उसमें इंक्रीज हो और पच्चीस परसेंट सबॉर्डिनेट स्टाफ के लिए, और जो फिटमेंट हो वो स्टेट टू स्टेज बेसिस हो। एक बार जब हाईएस्ट स्केल पर कोई भी क्लर्क या सबॉर्डिनेट स्टाफ पहुंच जाए तो जो स्टेगनेशन इंक्रीमेंट होती हैं वो हर दो साल पर उनको मिलनी चाहिए और स्टेगनेशन इंक्रीमेंट्स में किसी भी प्रकार की कोई भी सीलिंग्स नहीं होनी चाहिए। आगे यूनियन लिखती है कि अगर कोई ऑफिसर से क्लरिकल कैडर में रिवर्सल लेता है या क्लरिकल से सब स्टाफ कैडर में भी रिवर्सल लेता है, उस केस में भी स्टेगनेशन इंक्रीमेंट उनको देनी चाहिए। अब हम बात करेंगे स्पेशल पे की, पर्सनल क्वालिफिकेशन पे की, ई क्यू पी की, फिक्स्ड पर्सनल पे की, ऑफिशिएटिंग पे की। बारह सौ पचास का जो स्पेशल पे है उसको मर्ज करने की बात कही गई है। उसके बाद जो सबॉर्डिनेट स्टाफ एंट्री लेवल पे आता है उसमें दफ्तरी की ड्यूटीज़ को शामिल करने के लिए और जो स्पेशल पे रुपये आठ सौ पचास है उसको बेसिक में शामिल करने के लिए कहा गया है। डी ए का मर्जर करके स्पेशल पे को बढ़ाने की बात की गई है। फर्स्ट स्टेज इंक्रीमेंट जो होता है किसी के भी पे स्केल में उसके इक्विवेलेंट पी क्यू पी और ई क्यू पी की बात की गई है। बेसिक पे की तरह एफ पी पी यानी कि फिक्स्ड पर्सनल पे को भी बढ़ाने की बात की गई है। सबॉर्डिनेट स्टाफ के लिए जे ए आई आई बी और सी ए आई आई बी या फिर ग्रेजुएशन करते समय एक्स्ट्रा एडिशनल इंक्रीमेंट्स के लिए डिमांड की गई है।
ऑफिशिएटिंग अलाउंस को बदलने की बात की गई है, उसमें रिवीजन की बात की गई है और विदाउट रेस्ट्रिक्शंस मिलना चाहिए। ऑफिशियल अलाउंस जो होता है वो हर दिन के लिए मिलना चाहिए और जो सेवन डेज का स्टिपुलेशन है कि सात दिन अगर ड्यूटी कोई करेगा तो ही ऑफिशिएटिंग अलाउंस मिलता है, उसको रिमूव कर देना चाहिए। इसके अलावा एक डिमांड ये भी है कि जो पोस्ट ग्रेजुएशन में एनोमली है एडिशनल इंक्रीमेंट की, उसको ख़त्म कर देना है। अब हम बात करेंगे डीएनएस अलाउंस की। तो क्लरिकल कैडर के लिए जो डीए कंपनसेशन की बात की गई है वो है एक सौ दस परसेंट और सबॉर्डिनेट स्टाफ के लिए डीए कंपनसेशन रहना चाहिए एक सौ बीस परसेंट। डीए का payment C P I index one thousand nine hundred sixteen hundred series पे ना कर करके टू थाउजेंड सिक्सटीन हंड्रेड सीरीज के बेसिस पे करना चाहिए और जो डीए में रिवीजन है जो भी मंथली वेरिएशन इंडेक्स में हो उसके अकॉर्डिंगली मंथली बेसिस पे करना चाहिए। डीए का जो राइज होना चाहिए, रिवीजन होना चाहिए, वो हर पॉइंट के बेसिस पे इंडेक्स पे होना चाहिए, चाहे वो राइज हो या फॉल। लेटेस्ट सेंसस के आधार पर एरिया और पॉपुलेशन के हिसाब से रिक्लासिफिकेशन करना चाहिए सभी जगहों का और एच आर ए की रेट को रिवाइज कर देना चाहिए। लीज अकोमोडेशन की फैसिलिटी सभी एम्प्लॉयज़ को देनी चाहिए और जो एच आर ए का पेमेंट कैपिटल कॉस्ट बेसिस और रेंट रिसीप्ट बेसिस पे है वो एक सौ पचास परसेंट तक होना चाहिए। जो बैंक के क्वार्टर्स में रह रहे हैं उनसे स्टैंडर्ड रेंट कार्ड लेना चाहिए और एच आर ए का पेमेंट करना चाहिए। ट्रांसपोर्ट अलाउंस को बढ़ाने की बात की गई है और उसके ऊपर जो डी ए पेबल है वो भी अकॉर्डिंगली सीलिंग हट जानी चाहिए। हाल्टिंग अलाउंस और लॉजिंग एक्सपेंसेस को बढ़ा देना चाहिए। इसके अलावा एजुकेशन अलाउंस को इंट्रोडक्शन किया जाना चाहिए। Clothing allowance, mid academic year allowance, discomfort allowance, ये सभी अलाउंस का इंट्रोडक्शन अवेटेड है। यूनियन ने disturbed area allowance, island allowance, tribal allowance, remote slash difficulty area allowance, ये सभी अलाउंस को इंट्रोडक्शन करने की बात की है। नॉर्थ ईस्ट इंसेंटिव जो है वो सिक्स्थ पे कमीशन के अनुसार और जैसे कि आर बी आई एम्प्लॉयज़ को दिया जा रहा है उसी तरह से दिया जाना चाहिए। इससे पहले जो हमने अलाउंस बताए थे वो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट को जिस तरीके से मिलते हैं वैसे ही करने की मांग की गई है। फार फ्लंग एरिया और डिफ़िकल्टी एरिया जो उत्तराखंड में है उनके लिए special area allowance at par होना चाहिए, जैसे कि लेह लद्दाख में है। जहां जहां स्टेट गवर्नमेंट हिल अलाउंस का पेमेंट कर रही हैं उसी हिसाब से डिस्ट्रिक्ट वाइज बैंक कर्मचारियों को भी हिल अलाउंस का पेमेंट करने की बात की गई है।
कैजुअल लीव को बढ़ाकर के अठारह करने की बात कही गई है। इसके अलावा सी एल से जो बची हुई लीव होती हैं, यानी कि अनअवेल्ड कैजुअल लीव जो आप नहीं लेते हैं सी एल के रूप में, उनको बिना मेडिकल सर्टिफिकेट सैंक्शन करने की डिमांड यूनियन ने चार्टर ऑफ डिमांड में की है। प्रिविलेज लीव का एक्युमुलेशन तीन सौ दिन तक करने की बात कही गई है। इसके अलावा जो एनकैशमेंट होता है उसको भी तीन सौ दिन तक करने की बात कही गई है। अगर किसी एम्प्लॉयज़ के पास प्रिविलेज लीव कम है तो उसकी सिक लीव को जोड़ देना चाहिए, यानी कि पी एल और सिक लीव मिलाकर के तीन सौ दिन का एनकैशमेंट अलाउ कर देना चाहिए। एम्प्लॉयज़ को जो प्रिविलेज लीव की परमिशन है वो पूरे साल में कम से कम छः बार के लिए दे देनी चाहिए और जो एनुअल एनकैशमेंट होता है पी एल का उसको बढ़ाकर के दस दिन कर देना चाहिए, चाहे वो आपकी जो लेंथ ऑफ सर्विस है वो कुछ भी हो। बैंक के कर्मचारियों को अगर उनका कोई फैमिली मेम्बर बीमार है तो उसके सिकनेस सर्टिफिकेट के आधार पर पी एल लेने की अनुमति होनी चाहिए। अगर कोई कर्मचारी सिकनेस ग्राउंड पर मेडिकल सर्टिफिकेट दे के पी एल अवेल करता है तो चाहे कितने भी दिन की पी एल उस कर्मचारी ने ली हो, नंबर ऑफ काउंट्स यानी कि कितनी बार पी एल लेनी है वो काउंट नहीं करना चाहिए, भले ही उसके अकाउंट में सिक लीव ऑलरेडी हो, क्योंकि उसने पी एल के लिए अप्लाई किया है, सी एस एल के लिए नहीं। अगर अभी आपको पी एल लेनी है तो आपको दस दिन एडवांस में बताना होता है। यूनियन ने डिमांड की है कि ये जो नोटिस पीरियड है पी एल लेने का उसको सात दिन तक कर देना चाहिए। वर्तमान में अगर लीव के बीच में पी एल जब आप लेते हैं और कोई हॉलीडे पड़ रहा है तो वो काउंट होता है। यूनियन ने डिमांड की है कि अगर हॉलीडे पड़ रहा है किसी भी केस में पी एल अगर एम्प्लॉय ने ली है तो हॉलीडे को काउंट नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं कि सिक लीव कर्मचारी किस तरीके से लेगा। तो सबसे पहली डिमांड है कि जो सिक लीव है वो हर साल तीस दिन यानी कि एक मंथ की होनी चाहिए विदाउट एनी सीलिंग। अगली डिमांड है सिक लीव लेने की, वो ये है कि अगर आपको छोटी मोटी बीमारी है जैसे कि फीवर, फ्लू, तो आपको मैक्सिमम पाँच दिन की जो सिक लीव है वो बिना मेडिकल सर्टिफिकेट के अलाउ करनी देनी चाहिए। और कितनी बार एम्प्लॉई ऐसा कर सकता है साल में, ऐसा स्पेसिफाइड कर देना चाहिए। अगर कोई फैमिली मेम्बर बीमार है तो उसके सिकनेस सर्टिफिकेट के आधार पर सिक लीव एम्प्लॉय को परमिट कर देनी चाहिए। स्पेशल सिक लीव के इंट्रोडक्शन की भी बात की गई है कि अगर किसी की सिक लीव ख़त्म हो जाए तो कुछ केसेज जैसे कि कैंसर है, कोई मेजर एक्सीडेंट है, इस तरह के केसेज में स्पेशल सिक लीव को अलाउ कर देना चाहिए अगर एम्प्लॉय के पास सिक लीव ना हो।
फीमेल एम्प्लॉयज़ के लिए यहाँ पर डिमांड रखी गई है कि अगर उनके बच्चे बारह साल से छोटे हैं, बारह साल तक के बच्चों की सिकनेस के लिए उनको सिक लीव आधारित लीव देनी चाहिए। इसके अलावा सिक लीव में भी वही क्लॉज किया है कि बीच में जो हॉलीडे पड़ रहा है वो उसको शामिल नहीं करना चाहिए। Next point is regarding the maternity leave. अगला डिमांड है कि अगर कोई चाइल्ड को अडॉप्ट कर रहा है और जो चाइल्ड की एज है वो पाँच साल तक है तो फीमेल एम्प्लॉयज को एक साल तक की मैटरनिटी लीव एडप्शन के केस में भी देनी चाहिए। मैटरनिटी लीव पूरे जो कार्यकाल होता है सर्विस पीरियड उसमें दो साल की देनी चाहिए और हर बच्चे के लिए एक साल के लिए अलाउड होनी चाहिए। अगर पैटर्निटी लीव की बात करें तो उसको बढ़ा कर के तीस दिन पर ओकेजन कर देना चाहिए। और एडप्शन का केस जहां भी हो, यानी कि पाँच साल से छोटे बच्चे को अगर एडप्शन किया जाए तो भी पैटर्निटी लीव मिलनी चाहिए। चाइल्ड केयर लीव जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को मिलती हैं उसी तरह बैंक एम्प्लॉयज़ को भी देने की बात कही गई है। यह वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है तो हमने डिसाइड किया है कि हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे सबैटिकल लीव के बारे में, स्टडी लीव के बारे में, ऑफिस बियरर्स के लिए स्पेशल लीव के बारे में, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव्स के बारे में, स्पेशल लीव जो कि स्पोर्ट्स एम्प्लॉयज़ को मिलनी चाहिए उसके बारे में, लीव बैंक के इंट्रोडक्शन के बारे में, अगर कोई एम्प्लॉय डेथ हो जाती है उस केस में क्या होगा वो सब बताएंगे। यूनियन ने फिजिकल चैलेंज्ड और डिफरेंटली एबल्ड एम्प्लॉयज़ के लिए क्या मांगा है वो हम आपको बताएंगे। एक्स सर्विस एंड एम्प्लॉयज़ के लिए क्या डिमांड रखी गई है वो हम आपको बताएंगे। पी एल आई स्कीम में किन बदलावों की बात की गई है वो हम आपको बताएंगे। क्या स्टाफ वेलफेयर स्कीम में चेंजेस की बात की गई है वो भी हम आपको बताएंगे। आर आर बी और ग्रामीण बैंकों के लिए कुछ स्पेशल डिमांड रखी गई है वो भी हम आपको बताएंगे। यूनियन ने पार्ट टाइम एम्प्लॉयज और बैंक के रिटायर्ड एम्प्लॉयज़ के लिए भी कुछ डिमांड चार्टर ऑफ डिमांड में रखी गई हैं। ट्रांसफ़र अलाउंसेज के बारे में भी इसमें चर्चा की गई है। फैमिली मेंबर्स की डेफिनेशन में, डिपेंडेंट्स की डेफिनेशन में कुछ चेंजेस की बात की गई है और लोन एंड एडवांसेज का भी बात की गई है। इसके अलावा आउटसोर्स, कॉन्ट्रैक्ट और टेम्परेरी और कैजुअल एम्प्लॉयज़ के लिए भी कुछ डिमांड रखी गई हैं। फैमिली पेंशन और कंपेंसेटरी ग्राउंड अपॉइंटमेंट भी इस bipartite settlement में बी ई एफ आई द्वारा कवर किया गया है, जिसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। ग्रेचुटी, इसके अलावा जितनी भी पेंशन रिलेटेड इशूज हैं, यानी कि जो भी सुपर एनुएशन बेनिफिट्स हैं उनको देकर भी बहुत सारी डिमांडें यूनियन की हैं, जो हम आपसे अगले वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं।
हेल्थ चेकअप रूल्स क्या रहेंगे, एल एफ सी के रूल्स क्या रहेंगे, ये सभी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो ये था आज का वीडियो, क्योंकि लंबा था इसलिए सब लास्ट में हमने आपको शॉर्ट में बता दिया कि हम नेक्स्ट वीडियो में क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। हम पूरा bipartite settlement अपने चैनल पर कवर कर रहे हैं, तो हमारे चैनल को आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल को कर दीजिए क्लिक, जिससे कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आपका खुद का वीडियो है, आपका खुद का चैनल है, वीडियो को कीजिए लाइक, सभी बैंकर्स के साथ कर दीजिए शेयर। आप सभी का दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।